नमस्का साथियों सभी का हर्दिक स्वागत अभिनंदन जनरल विपिन रावत एक ऐसी सक्सियत जो अब हमारे बीच नहीं रही और देश को अलविदा कह गए इनकी छती तो पूरी नहीं की जा सकती लेकिन इनकी योगदान इनके महत्वों को आज हम समझेंगे आप सभी जानते हैं कि विगत दिनों इनका हेलिकाप्टर प्रहश हुआ और भारत ने अपने सेनापती को खो दिया जनरल विपिन रावत के विशे में जितना हम जानते हैं उन चीजों से अधिक कहीं अधिक विराट ये सक्सियत थी निशित ही भारत माता और भारत माता के सेन प्रशाशन के दर्शन को जिस तरीके से इनोंने डिफाइन किया उन दो पंक्तियों में वो आज की हमारी जजबे को दर्शाता है आपने देखा होगा कि इनके दो वाग के बहुत वाइरल हुए और वो दो वाग के क्या थे कि पहली गोली हमारी नहीं होगी लेकिन उसके बाद हम गोलियों की गिंती भी नहीं करेंगे ये इनका जजबा, इनका मोटिवेशन और सेना को प्रेडित करने की नए इंडिया की पहचान आप लोगोंने कई फिल्मों में, मुवीज में देखा भी हम उनकी चर्चा भी करेंगे कि किस प्रकार जो इन्होंने बदलते भारत की परिभाशा गड़ी सेना में रहकर यदि मैं इनके जन्म की बात करूँ, तो 16 मार्च की तिथी थी 1958 को उत्रा खंड पौडी गड़वाल में एक शत्री परिवार में इनका जन्म होता है और विपिन रावाज जी जो है इनके पिता श्री लक्षमाट सेन्ग जी सेना में लेफटनेंट जनरल रह चुके इनकी बात करें तो इन्होंने देहरदून में अपनी हाई स्कूल की, उसके बात सिमला में जो है एडवेट स्कूल में गए सैन ने देहरदून एकेडमी में इनोंने अपनी आर्मी की ट्रेनिंग पूरी की और धीरे धीरे अपने स्तर को वहाँ से आगे बढ़ाया यदि हम बात करें तो ये 31 दिसंबर 2016 को भारती धलसिना के प्रमुख में यह वो दिन था जब इन्होंने भारती धलसिना की कमाण अपने हाथ में ली पूर्व आर्मी चीफ जनरल विपिन रावज जो थे उन्होंने पहली उपलब्धी देश में अगर कोई हम बोलते हैं कि पहला प्रधान मंतरी पहला राश्वरपती पहला मुखिन आजिस तो ऐसा पहला पद जब देश में 2019 में गठित हुआ जिसने अंतरगत इनको CDS कई महतरीन पुरुसकारों से इनको सम्मानित किया जा जुका है जिन में परम विशिष्ट मेडल भी है उत्तम सेवा मेडल है युद्ध पदक है सेना पदक है विशिष्ट सेना पदक है और अगर आप तयारी कर रहे हैं एक्जाम की तो उसके नाते भी इनको जानना है कई उपलब्धिया है इनकी अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर कांगो प्रजातांत्रीक गंडराज्य आप सभी ने नाम सुना होगा संगतराष्टर की संग की सांती सेना के ये सदसे रहे कांगो लोकतांत्रीक गंडराज्य में इन्होंने बहुराष्टरी ब्रिगेड की कमान समाली गोरखा ब्रिगेड के और से जोकी सेना धेक्ष बनने वाले ये चौथे तलसेना धेक्ष रहे और कई ऐसे मुकामों को इन्ह अध्यक्षित थे और उस प्लानिंग का हिस्सा निश्चित ही रहे हैं और इन्होंने भारती से नियंतरन रेखा के पार करके आपने मुवी में देखा है विकी कॉशल वाली की भाई कैसे जो है हाउजा जोज बोला जाता है और वहां से पार करके पीयों के पार्ट ऑक्टिप कि ये जो सेना का बदलता दौर आने वाले पिगत कुछ वर्षों में हमने देखा और जिसकी नीव इनों ने रख गई है ये आगामी भारत के लिए अतुलनी हैं और देश इसके लिए इनका सदा रिनी रहेगा तो इन विश्यों को जानने के बाद इनको सच्ची सिर्थ ध सिर्थ हमें यही होगी कि की पॉइंट्स हमें इनके बारे में पता हों कि देश ने इतना गौरावशाली इतना विराट इतना महान से नपतिक हो दिया जिनकी सच्ची सिर्थ होगी कि भाई हम रास्ट्र को एक नई उचाईयों तक ले जाएं जिसके लिए इन होने और इन जैसे वेक्तित्वों ने अपना योगदान दिया एक दुलहटना में इनका दिहान तो हुआ यह देश के लिए एक बड़ी छती है निश्य थी कुछ सामान ने जानकारी मुझे आपसे साजहा करनी थी इनके विश्य में जैसे कि इनका जन्म तहरादून से इनकी सर्चिकल स्ट्राइक से लेकर इनके नाम के आगे जुड़ी हुई है मैं और मेरा वेक्तित्व बहुत ही शूक्ष्म और छोटा है इनकी उपलब्धियों का बखान करने के लिए फिर भी एक प्रियास किया कि आप लोगों तक यह जानकारी पहुँचे कई माध्यमों से यह जानकारी आपको नहीं होती है तो जरूर अगर इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ नहीं जानकारी मिली तो बिल्कुल बहुत बहुत धन्यवाद और जरूर अच्छा लगा तो इसको लाइक करें, शेर करें, सब्सक्राइब करें अन अकेडमी को